नमस्कार दोस्तों, मैं गौरव एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आपके अपने Helping Gourav यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, एक बार फिर से मैं आप लोग के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी लेकर आया हूँ। वैसे दोस्तों, अभी आप लोग को खुशखबरी मिली नहीं है, लेकिन हो सकता है कि बहुत जल्द आप लोग को खुशखबरी मिल जाए। तो दोस्तों, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, Bihar Beltron कर्मियों ने मांगा सरकार से अपना हक। अब ये हक क्या है दोस्तों, ये भी मैं आपको बताने वाला हूँ, आप वीडियो पर पूरा बने रहिएगा। और दोस्तों, डीईओ, प्रोग्रामर, सीईओ और दोस्तों आईटी बॉय जो है सभी के लिए ये न्यूज़ है। सीईओ का मतलब है कंप्यूटर ऑपरेटर। दोस्तों सभी के लिए है, इसलिए आप लोग वीडियो पर बने रहिएगा। तो चलिए दोस्तों, बिना समय बर्बाद किए मैं आपको वो नोटिस दिखाता हूँ, वो न्यूज़ दिखाता हूँ, जिससे कि आपको इस वीडियो पर विश्वास हो सके। उससे पहले दोस्तों, मैं आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर विजिट किए हैं तो अभी आप मेरे चैनल को SCRIBE कर ले और साथ ही साथ बगल के बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए दोस्तों, फटाफट से उस न्यूज़ को हम लोग ओपन कर लेते हैं। जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं, मैं आपके सामने एक पेपर का कटिंग लेकर आ गया हूं और दोस्तों आप देख सकते हैं, आपको डेट भी दिख रहा होगा बीस आठ दो हज़ार बीस, यानी कि दोस्तों ये आज का ही न्यूज़ है। और दोस्तों आगे बढ़े तो आप देख सकते हैं, डाटा एंट्री ऑपरेटर ने राज्य सरकार से मांगा हक। अब दोस्तों ये हक क्या है ये भी आपको पता चल जाएगा, आप वीडियो पर पूरा बने रहिएगा। तो दोस्तों आप देख सकते हैं, लिखा गया है, बेल्ट्रॉन द्वारा नियोजित डाटा एंट्री ऑपरेटरों ने सरकार से मांग की है कि उन्हें अन्य कर्मियों की तरह सुविधा दी जाए। यानी कि दोस्तों सरकारी विभाग में जितने भी कर्मचारी काम करते हैं उन्हीं के तरह जो है बेल्ट्रॉन के सभी कर्मचारी को अब सुविधा चाहिए, चाहे वो प्रोग्रामर हो, स्टेनोग्राफर हो, डाटा एंट्री ऑपरेटर हो, यहाँ तक कि आईटी बॉय भी क्यों ना हो, सभी को जो है समान सुविधा चाहिए। आगे बढ़े तो आप देख सकते हैं, लिखा गया है उनकी सेवा का समांजन किया जाए। बिहार राज्य डाटा एंट्री कंप्यूटर ऑपरेटर संघ के एक प्रतिनिधिमंडल ने बुधवार को मुख्यमंत्री सचिवालय पहुंचकर अपनी मांगों का ज्ञापन सरकार को दिया। आप देख सकते हैं बुधवार को, और आज है बृहस्पतिवार, यानी कि 19 तारीख को ज्ञापन सौंपा गया और मैं वीडियो बना रहा हूं 20 तारीख को। संघ के महासचिव अनिल कुमार सिंह ने बयान जारी कर बताया कि सचिवालय से लेकर सभी विभागों में data entry operator, computer operator, programmer समेत दूसरे पदों पर लोग तैनात हैं। कार्य अस्थायी प्रकृति का होने के बाद भी सेवा में अनिश्चितता बनी रहती है। ये बहुत बड़ी बात है दोस्तों कि कार्य जो है अस्थायी प्रकृति का होने के बाद भी जो है अनिश्चितता बनी रहती है। मैंने आपको बहुत बार बोला है कि बेल्ट्रॉन का जॉब जो है वो 60 साल का है, इसीलिए यहाँ पे कहा गया है कि अस्थायी प्रकृति का होने के बाद भी। और दोस्तों 60 साल का ये जॉब है, बस आप लोग को ईमानदारी से काम करना है, चोरी घुसखोरी नहीं करना है और ना ही चोरी घुसखोरी में पकड़ाना है। ईमानदारी से अगर आप काम कीजिएगा तो आपकी जॉब जो है 60 साल की है। दोस्तों ये मांग जो की गई है संघ के महासचिव के द्वारा की गई है, अनिल कुमार सिंह के द्वारा की गई है बेल्ट्रॉन को लेकर। तो दोस्तों ये क्यों की गई है ये भी मैं आपको बताता हूँ। आप देख सकते हैं मैं आपके सामने एक दूसरा पेज ओपन किया है।
आप देख सकते हैं शिक्षकों के सेवा शर्त लागू करने की तर्ज पर डाटा एंट्री ऑपरेटर ने भी सेवा नियमित की मांग रखी है। आप देख सकते हैं सेवा जो है नियमित की मांग रख दी गई है। और दोस्तों यहाँ पे शिक्षक का क्या लेना देना ये भी मैं आपको बताता हूँ। जैसा कि आप लोगों को पता है कि पहले नियोजित शिक्षक होता था, ठीक है, तो अब जो है क्या हो गया कि उसके आगे जो है नियोजित शब्द हटाने की मांग चल रही थी बहुत दिन से, और ये जो है अब स्वीकार कर लिया गया है। तो दोस्तों इसी के तर्ज पे जो है अब बेल्ट्रॉन के कर्मचारी के लिए भी ये मांग की गई है। दोस्तों आगे बढ़े तो आप देख सकते हैं लिखा गया है नियोजित शिक्षकों के सेवा शर्त लागू करने के बाद अब बेल्ट्रॉन द्वारा राज्य में काम कर रहे कर्मियों को भी उम्मीद जगी है। आप देख सकते हैं बहुत बड़ी उम्मीद जगी है कि 60 साल का जॉब होने के बाद भी जो है संविदा कर कह दिया जाता था, यही एक रीज़न था और इसी को जो है ख़त्म करने के लिए जो है बहुत ज़ोर शोर से सभी लोग लगे हुए हैं। आप देख सकते हैं राज्य में बेल्ट्रॉन के द्वारा सरकार के सभी विभागों कार्यालयों में नियोजित डाटा एंट्री ऑपरेटर, प्रोग्रामर और स्टेनोग्राफर के साथ साथ आईटी में लोग काम कर रहे हैं। बुधवार को बिहार राज्य डाटा एंट्री कंप्यूटर ऑपरेटर संघ के अपने कई मांगों को लेकर मुख्यमंत्री कार्यालय में ज्ञापन सौंपा है। आप देख सकते हैं बुधवार को ज्ञापन सौंपा गया है। और जब दोस्तों ये जो है मांग स्वीकार कर लिया जाएगा फिर मैं आप लोग के लिए वीडियो बनाऊंगा और मैं आपको बताऊंगा कि अब बेल्ट्रॉन जो है संविदा नहीं कहलाएगा, सिर्फ इसे पास होने की देरी है, यानी कि इस मांग को जो है सरकार के द्वारा जो है स्वीकार करने की ज़रूरत है। तो दोस्तों आशा करते हैं कि ये वीडियो आपके लिए बहुत ही यूज़फुल हुई हो। और दोस्तों अगर ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल हुई हो तो मेरे चैनल को अभी तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही साथ बगल के बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलिएगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं फिर से आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।